नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके YouTube channel top trending GK में। दोस्तों, इस वीडियो में देखने वाले हैं Delhi Police Constable exam जो आज आपकी 14 नवंबर को Third Shift में तीन से चार तीस पी एम वाली शिफ्ट है। इस शिफ्ट में पूछे गए जीके, साइंस और करंट अफेयर्स के 50 में से 42 एग्जैक्ट सवाल मिल चुके हैं। तो ये सभी सवाल स्टूडेंट ने टेलीग्राम पर सेंड किए हैं। स्पेशल thanks जिन्होंने सवाल भेजे हैं, नाम देख सकते हो महिपाल यादव, सुंदराम शर्मा। तो इन सभी अभ्यर्थियों का बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने रियल और ऑथेंटिक सवाल टेलीग्राम पर भेजे और सभी सवाल एक्स्ट्रा फैक्ट सहित अपन कवर करने वाले हैं। तो न्यू कैंडिडेट चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर देना। pdf फाइल ऑल शिफ्ट की एक साथ, अभी वीडियो आने के बाद आपको जल्द ही All Shift की एक साथ टेलीग्राम चैनल पर pdf फाइल डाल दूंगा। टेलीग्राम चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, या फिर आप सर्च करके ज्वाइन कर सकते हो at the rate trend G K Telegram में। तो यहाँ पर कंटिन्यू करते हैं बिना किसी देरी के। सवाल नंबर वन, हाईकोर्ट में रिट किस अनुच्छेद के तहत लगाई जाती है? स्टूडेंट ने बताया ये सेम सवाल दो बार पूछ लिया, यानी 50 में से एक सवाल को दो बार रिपीट ही कर दिया इन्होंने। हाईकोर्ट में रिट किस अनुच्छेद के तहत लगाई जाती है? आप सभी को पता है सुप्रीम कोर्ट के तहत जो रिट लगाई जाती है वो आर्टिकल 32 के तहत सुप्रीम कोर्ट में। और हाई कोर्ट में यदि मौलिक अधिकार फंडामेंटल राइट्स का हनन होता है उस केस में आप डायरेक्टली हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट जा सकते हो। तो सुप्रीम कोर्ट में 32 और हाई कोर्ट में आर्टिकल 226 के तहत रिट दायर की जाती है। तो आपको हाई कोर्ट को पूछा है तो आप कहेंगे 226, 32 और 226 याद रखिएगा। आर्टिकल 32 को संवैधानिक उपचारों का अधिकार कहा जाता है। नेक्स्ट सवाल अपना, मीन कैंप किसकी आत्मकथा है? मीन कैंप है ये दोस्तों हिटलर की आत्मकथा का नाम। अब जो ये शब्द मीन काम्प है इसका अर्थ क्या है? तो इसका अर्थ है मेरा संघर्ष, my struggle. Mein Kampf, my struggle Hitler की बायोग्राफी है और नाजी पार्टी के नेता एडोल्फ हिटलर के द्वारा 1925 का ये आत्मकथात्मक घोषणा पत्र है। लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम के लेखक कौन है? लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम ये नेल्सन मंडेला के आत्मकथा है। लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम आत्मकथा से प्रत्येक शिफ्ट में सवाल पूछा जा रहा है दोस्तों। अनुच्छेद 124(2 किससे संबंधित है? आर्टिकल 124(2, तो ये अनुच्छेद 124 सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना एवं गठन से संबंधित है। किससे? सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना गठन आर्टिकल 124 संबंध है। लेकिन आपको आर्टिकल 124(2 का पूछा, एक्चुअल में सवाल उल्टा पूछा गया था, मतलब आर्टिकल 124(2 की डिटेल दे रखी थी, पूछा था ये किस अनुच्छेद में इसका उल्लेख है। तो ये था कि सर्वोच्च न्यायालय के प्रत्येक न्यायाधीश को राष्ट्रपति के द्वारा सर्वोच्च न्यायालय और राज्यों के उच्च न्यायालयों के ऐसे न्यायाधीशों के परामर्श के बाद अपने हस्ताक्षर और मुहर के तहत वारंट द्वारा नियुक्त किया जाता है। मतलब कि सर्वोच्च न्यायालय के जो जज हैं उन्हें राष्ट्रपति नियुक्त करते हैं और ये राष्ट्रपति उस उद्देश्य के लिए आवश्यक समझे उसके अकॉर्डिंग नियुक्त और पैंसठ वर्ष की आयु कर, प्राप्त करने तक वो अपने पद पर बने रहेंगे। उनका जो टेन्योर है जजेज का वो सिक्सटी फाइव ईयर्स तक है। तो इसका पूछा गया था किस आर्टिकल के तहत राष्ट्रपति नियुक्त करते हैं, एक सौ चौबीस दो। और एक सौ चौबीस एक में क्या कहा गया है, एक में कहा गया है कि भारत का सर्वोच्च न्यायालय होगा यानी सुप्रीम कोर्ट, और जिसमें भारत के एक मुख्य न्यायाधीश, सुप्रीम कोर्ट में एक मुख्य न्यायाधीश और अधिकतम तैंतीस अन्य जजेज होंगे और उन्हें संशोधित भी किया जा सकता है नया कानून लाकर संसद के द्वारा अधिकतम कितने जज हो सकते हैं। फिलहाल तैंतीस प्लस एक चौंतीस। नेक्स्ट अपना है सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने। तो समाज का एक डिटेल का वीडियो डाला हुआ है और टेलीग्राम पर मैंने अभी हाल ही में कुछ इंपॉर्टेंट pdf को पिन किया है, मतलब चार पांच ऐसी pdf है जहां से तीनों शिफ्ट में लगभग सवाल आए तो उनको पिन कर दिया है। पहले से ही वो pdf डाली हुई थी टेलीग्राम पे इंपॉर्टेंट करके और यहाँ से सवाल पूछे जा रहे हैं। तो जितने भी इंपॉर्टेंट pdf आपको Top Trending GK pdf करके एक अलग चैनल है, Top Trending GK pdf आप सर्च करेंगे तो उसमें जितने भी इंपॉर्टेंट pdf आती है एसएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से वो वहाँ पर आपको मिल जाती है जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पर आधारित है। सत्यशोधक समाज की स्थापना किसने की थी? ज्योतिबा फुले ने की अठारह सौ तिहत्तर में। की आपको पूछा है कि किस कब की थी सत्यशोधक समाज की स्थापना, एक्चुअल में कब हुई थी, ये सवाल था। तो अठारह सौ तिहत्तर में हुई थी और ज्योतिबा फुले ने की थी सत्यशोधक समाज की स्थापना। अब यहाँ पर पूछ ले कहाँ हुई थी अठारह सौ तिहत्तर में, तो पुणे महाराष्ट्र में हुई थी ज्योतिबा फुले द्वारा सत्यशोधक समाज की स्थापना। सत्यशोधक समाज महाराष्ट्र में एक जाति विरोधी आंदोलन है। इसका मुख्य उद्देश्य तथाकथित निचली और निम्न जातियों को उनके शोषण और उत्पीड़न से मुक्त करना। अब और इम्पोर्टेंट समाज की बात करें जहां से अक्सर कॉम्पिटिटिव एग्जाम से सवाल आते हैं वो ये है आत्मीय सभा राजा राममोहन राय द्वारा अठारह सौ पंद्रह में कोलकाता में। आत्मीय सभा राजा राममोहन राय अठारह सौ पंद्रह, सन याद रखेगा, आत्मीय सभा अठारह सौ पंद्रह है। आपको जो पूछा सत्य शोधक समाज वो अठारह सौ तिहत्तर में, आत्मीय सभा अठारह सौ पंद्रह राजा राममोहन राय, रामकृष्ण मिशन स्वामी विवेकानंद द्वारा अठारह सौ सत्तानवे में, servants of India society Gopal Krishna Gokhale के द्वारा उन्नीस सौ पाँच में, ब्रह्मा समाज अठारह सौ अट्ठाईस में कलकत्ता में राजा राममोहन राय द्वारा, धर्म समाज राधाकांत देव द्वारा अठारह सौ उनतीस में कलकत्ता में, आर्य समाज दयानंद सरस्वती द्वारा अठारह सौ पचहत्तर में, एशियाटिक सोसाइटी विलियम्स जॉन्स द्वारा सत्रह सौ चौरासी में, तत्वबोधिनी सभा देवेंद्रनाथ द्वारा अठारह सौ उनतालीस में, वेद समाज केशव चंद्र सेन द्वारा अठारह सौ चौसठ में, प्रार्थना सभा इसकी स्थापना आत्मानंद पांडुरंग, महादेव गोविंद रानाडे, इतिहासकार आर जी भंडारकर द्वारा बंबई में इकतीस मार्च अठारह सौ सड़सठ में की गई थी प्रार्थना समाज की स्थापना। नेक्स्ट अपना है दो हज़ार इक्कीस बाईस में सर्वाधिक समाचार पत्र किस भाषा में प्रकाशित हुए हैं? तो सबसे अधिक प्रकाशन है वो हिंदी में हुआ है दो हज़ार इक्कीस बाईस में। किसी भी भारतीय भाषा में पंजीकृत प्रकाशनों की सबसे बड़ी संख्या हिंदी में है, छप्पन हज़ार बावन एडिशंस।
और इसके बाद सेकंड है वो अंग्रेजी में, ठीक है। तो किसी भी भाषा में पंजीकृत समाचार पत्रों और पत्रिकाओं की दूसरी सबसे बड़ी संख्या उन्नीस हज़ार नौ सौ उनतीस है वो अंग्रेजी में। सर्वाधिक पंजीकृत प्रकाशनों वाला राज्य कौन सा, सबसे अधिक प्रकाशन कहाँ पर हुए हैं? उत्तर प्रदेश में। किसी भी भाषा में वार्षिक वितरण प्रस्तुत करने वाले प्रकाशनों की दूसरी सबसे बड़ी संख्या, पहली हिंदी में और वार्षिक वितरण के केस में दूसरी मराठी है। 31 मार्च 2022 तक पंजीकृत प्रकाशनों की कुल संख्या एक लाख छियालीस हज़ार पैंतालीस, जिसमें समाचार पत्र बीस हज़ार आठ सौ इक्कीस और पत्रिकाएं हैं एक लाख पच्चीस हज़ार सात सौ सड़सठ। पिछले वर्ष की तुलना में कुल पंजीकृत प्रकाशनों की वृद्धि कितनी हुई है? एक पॉइंट जीरो पाँच है। तो इससे संबंधित ये कुछ इंपॉर्टेंट सवाल। खुदाई खिदमतगार का संबंध किससे है? तो यहाँ पर आपको सत्य शोधक समाज और खुदाई खिदमतगार, उसी एक pdf से ये दो सवाल आ गए। खुदाई खिदमतगार का संबंध है दोस्तों अब्दुल गफार खान। ये एक आंदोलन है जिसके फाउंडर अब्दुल गफार खान 1930। खुदाई खिदमतगार 1930, अब्दुल गफार खान, लाल कुर्ती आंदोलन भी इसे कहा जाता है खुदाई खिदमतगार को। खान अब्दुल गफार खान ने वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में खुदाई खिदमतगार सर्वेंट ऑफ गॉड आंदोलन की शुरुआत की। ये आंदोलन गांधी जी के अहिंसात्मक आंदोलन से प्रेरित था और भारत विभाजन का विरोध किया इसने। नेक्स्ट अपना है पीपीपी की फुल फॉर्म, यानी इकोनॉमिक्स में ट्रिपल पी की फुल फॉर्म है परचेजिंग पावर पैरिटी, हिंदी में बोले तो क्रय शक्ति समता। ये विनिमय दर का उपयोग करता है, एक्सचेंज रेट का उपयोग करता है, जिस रेट पर प्रत्येक देश में समान मात्रा में समान, अ, जो गुड्स और सर्विस खरीदने के लिए एक देश की मुद्रा को दूसरे देश की मुद्रा में परिवर्तित किया जाता है कि एक देश में कोई चीज़ पाँच रुपये में मिल रही है और वही दूसरे देश में पैंसठ रुपये में सेम चीज़ मिल रही है, तो वो पीपीपी परचेजिंग पावर पैरिटी का यहाँ पर एक आपके सामने ये उदाहरण है, जिस पर ये रेट तय की जाती है कि सेम गुड यदि समान मात्रा में गुड और सर्विस है तो देश की मुद्रा को दूसरे देश की मुद्रा में कन्वर्ट कैसे करेंगे आप। खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2023 में फर्स्ट रैंक किस राज्य की रही है? खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2023 में फर्स्ट रैंक रही है महाराष्ट्र की, सेकंड हरियाणा की, थर्ड मध्य प्रदेश की। तो यहाँ पर मैंने एक वीडियो डाला भी है कि ट्रेंडिंग करंट अफेयर्स 2023 एसएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से ट्रेंडिंग करंट अफेयर्स 2023, तो उसका आप वीडियो देखिए। आप पर टेलीग्राम पर अभी pdf को पिन किया, वहाँ से देखिएगा, उन्हीं से ये कुछ सवाल है जो बन रहे हैं बार बार ट्रेंडिंग करंट अफेयर्स से। और इसी शिफ्ट में एक और सवाल बन गया है जो ट्रेंडिंग करंट अफेयर्स से पहले एक दिन एक वीडियो डाला था, जहां से मैंने कहा बार बार रिपीट हो रहे हैं, वो सवाल था आपके संगीत नाटक अकादमी अवार्ड जो डांसे से दिए जाते, तो वहीं से भी एक सवाल बना है। और करंट अफेयर्स के लिए आप क्या फॉलो कर सकते हो, 2023 में एसएससी के जितने भी एग्जाम्स हुए हैं उनके करंट अफेयर्स, जैसे कि आप सर्च करना प्रत्येक एग्जाम का MTS 2023 current affairs top trending GK YouTube पर सर्च करना, सीएचएसएल सर्च करना, सीजीएल सर्च करना, और जितने भी स्टेनोग्राफर वगैरह हो गए, सीपीओ हो गए, इन सभी का मैंने करंट अफेयर्स का वीडियो डाला हुआ है। वहाँ से आपको काफ़ी सवाल रिपीट होते हुए नजर आएंगे। करंट अफेयर्स के स्पोर्ट्स वगैरह के स्पेशल सवाल है, वहीं से बहुत से सवाल आपको रिपीटेड देखने को मिल सकते हैं, तो वो ज़रूर फॉलो कर देना करंट अफेयर्स में। और बाकी जो ट्रेंडिंग वाले एक बार फॉलो करना जिनका अभी लेटेस्ट एग्जाम है। और बात करें जो खेलो इंडिया यूथ गेम्स है, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स है और छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल है, इनसे तो सवाल आने ही हैं। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स हैं, ये 2023 में कहाँ पर हुआ? उत्तर प्रदेश के चार सिटीज़ में हुआ है, लखनऊ, वाराणसी, गोरखपुर और गौतम बुद्ध नगर में। और बाकी खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स में फर्स्ट रैंक किसकी रही है? पंजाब विश्वविद्यालय की रही 2023 में। ये जो तीसरा संस्करण है, पंजाब विश्वविद्यालय टॉप किया है, सेकंड गुरु नानक देव विश्वविद्यालय। और बाकी आपको याद रखना है खेलो इंडिया यूथ गेम्स जो आपको पूछा है, पांचवा एडिशन है, ये मध्य प्रदेश के आठ अलग अलग सिटीज़ में हुआ है। साथ ही साथ एक और इसमें इवेंट है जो कि नई दिल्ली में हुआ है ट्रैक साइकिलिंग का। बाकी फर्स्ट रैंक इसमें महाराष्ट्र की रही है, छप्पन गोल्ड, पचपन सिल्वर और पचास ब्रॉन्ज है। सेकंड हरियाणा की, थर्ड मध्य प्रदेश की, चौथे स्थान पर राजस्थान रहा है। और बात करें, एक आपका पूछा जाता है खेलो छत्तीसवां राष्ट्रीय खेल है, छत्तीसवां राष्ट्रीय खेल जो कि अक्टूबर 2022 में हुआ, अभी सैंतीसवें भी हो चुके हैं गोवा में, लेकिन आपको Delhi Police की दृष्टि से ये छत्तीसवां ही देखना है, सैंतीसवें नहीं आएंगे। तो इसका मोटो है सेलिब्रेटिंग यूनिटी थ्रू स्पोर्ट। पूछ ले सैंतीसवां कहाँ पर हुआ? गोवा में, और अड़तीसवां कहाँ पर होगा? उत्तराखंड में। छत्तीसवां कहाँ पर हुआ? ये हुआ है दोस्तों गुजरात में, ठीक है, गुजरात के छह सिटीज़ में हुआ छत्तीस का, जिसका शुभंकर था शावच। और इसमें फर्स्ट रहा है सर्विसेज, सेकंड रहा महाराष्ट्र, थर्ड रहा हरियाणा, चौथे स्थान पर कर्नाटक, और सैंतीसवें में फर्स्ट पर महाराष्ट्र आ गया था आपकी बात, लेकिन उसमें था आपकी सर्विसेज टॉप था। ओवरऑल मेडल में टॉप आपका महाराष्ट्र था, लेकिन गोल्ड में आप देखेंगे तो सर्विसेज इकसठ में सबसे अधिक टॉप पर है, हरियाणा कर्नाटक, इनकी रैंक आपको पता होनी चाहिए छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल में। और छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल में एक और ये सवाल रिपीट हो रहा है, बेस्ट पुरुष एथलीट का अवार्ड आपको पूछे तो आप कहेंगे साजन प्रकाश को दिया है, केरला से है, स्विमिंग स्पोर्ट्स से दिया गया। बेस्ट महिला एथलीट का अवार्ड हर्षिका रामचंद्र, तो साजन प्रकाश, हर्षिका रामचंद्र ध्यान रखिएगा, दोनों ही स्विमर हैं, हर्षिका है कर्नाटक से। नेक्स्ट अपना सवाल देखते हैं, हडिम्बा मंदिर पूजन हिमाचल प्रदेश के किस उत्सव में किया जाता है? हडिम्बा मंदिर पूजन हिमाचल प्रदेश में एक उत्सव है डोंगरी मेला। डोंगरी मेला में हडिम्बा मंदिर में मनाया जाने वाला एक वार्षिक उत्सव है, जो देवी हडिम्बी का हडिम्बा का जन्मदिन के अवसर पर यह मेला लगता है। डोंगरी मेला हडिम्बा मंदिर कहाँ पर है? तो ये मंदिर है दोस्तों मनाली हिमाचल प्रदेश में, ठीक है। नेक्स्ट अपना है, किस नृत्य को अंतर्राष्ट्रीय पहचान दिलाने वाले राम साई पांडे को पद्मश्री 2022 से सम्मानित किया गया? तो एक आपको वीडियो आपका आएगा जल्दी 2022 में, 2023 का तो मैंने डाला हुआ है, 2023 में आप देख सकते हो 2023 पद्म अवार्ड सर्च करना, पद्म अवार्ड 2023 इन आर्ट्स, क्योंकि आर्ट्स से ही पद्म अवार्ड का सवाल आता है। पद्मश्री में लगभग 36 आर्टिस्ट को अवार्ड दिया है तो वो 2023 का, लेकिन आपकी 22 से लगातार सवाल आए हैं, तो 2022 में आर्टिस्ट को जो पद्म अवार्ड मिला है उनका वीडियो मैं जल्द डाल दूंगा।
और जो उससे पहले देखना चाहते हैं तो पद्म अवार्ड में आर्ट वाला जो आपको देखें उनका थोड़ा डिटेल में देख लेना किस हेतु दिया गया है, ताकि आपको आइडिया लग जाएगा, क्योंकि आर्ट से पूछा जा रहा है। पद्मश्री 2022 में सम्मानित किया गया है राई नृत्य, ठीक है, राई नृत्य है राम साहेब पांडे, राम साहेब पांडे है, ये राई नृत्य के डांसर है, 2022 में पद्मश्री इन्हें मिला है। पारो तेचू त्यौहार किस देश में मनाया जाता है? पारो तेचू त्यौहार भूटान में मनाया जाता है। पारो तेचू त्यौहार किस देश में मनाया जाता है? तो भूटान में मनाया जाता है पारो तेचू त्यौहार। मानव के लिए एक धर्म एक जाति एक ईश्वर किसका कथन है, स्टेटमेंट है? मानव के लिए एक धर्म एक जाति एक ईश्वर, ये नारायण गुरु का स्टेटमेंट है, नारायण गुरु गुरु का ये सिद्धांत है। नेक्स्ट अपना है द घूम मोनेस्ट्री, यानी जो घूम मठ है वो कहाँ पर है? मठों से सवाल बार बार पूछे जाते हैं, तो भारत में जितने भी मठ हैं उनका ध्यान देख लेना, एक बार रिवाइज कर लेना। उत्तराखंड वगैरह उस साइड मठ ज़्यादा है, तो मठ कहाँ पर है देख लेना। तो यहाँ पर ये जो घूम मोनेस्ट्री है ना, ये है दोस्तों दार्जिलिंग पश्चिम बंगाल में। 2001 से 2011 हिंदू जनसंख्या वृद्धि दर, एसएससी का एग्जाम हो और जनगणना का सवाल न पूछे इम्पॉसिबल है। एक सवाल पक्का है एक सेट में, जनगणना की pdf को मैंने पिन किया है, वहीं से आपको सवाल देखने को मिलेगा, ये पक्का है। 2001 से 11 के मध्य हिंदू जनसंख्या वृद्धि दर कितनी रही है? 16.8 फीसदी हिंदू जनसंख्या बढ़ी है 1 से 11 में। हिंदुओं की कुल जनसंख्या है छियानवे करोड़ तिरसठ लाख और कुल जनसंख्या का लगभग 80 फीसदी हिंदू है, ठीक है। हिंदू जनसंख्या वृद्धि 16.8 है। मुस्लिमों की जनसंख्या कितनी है? मुस्लिमों की है दोस्तों 17 करोड़ 22 लाख, जो कि 14.2 फीसदी है। कुल मुस्लिम जनसंख्या की वृद्धि जो हुई है एक से ग्यारह में चौबीस पॉइंट छः फीसदी हुई है। और बात करें ईसाइयों की कुल जनसंख्या कितनी है तो वो दो पॉइंट तीन फीसदी है टोटल पॉपुलेशन की, ईसाई दो पॉइंट तीन परसेंटेज है, मुस्लिम चौदह पॉइंट दो है। तो थर्ड हाईएस्ट है ईसाई, ध्यान रखना, पूछ रहे थर्ड हाईएस्ट पॉपुलेशन किसकी है? ईसाइयों की है। फर्स्ट हिंदू, उसके बाद मुस्लिम, फिर ईसाई है। ईसाइयों की दशकीय वृद्धि काफ़ी हुई है पंद्रह पॉइंट पाँच फीसदी। सिखों की कुल जनसंख्या है एक पॉइंट सात फीसदी और दशक की वृद्धि देखने को मिली है आठ पॉइंट चार। बौद्धों की कुल जनसंख्या जीरो पॉइंट सात परसेंटेज बौद्ध हैं और छः पॉइंट एक परसेंटेज के अकॉर्डिंग पिछले दशक में ये कुल बढ़े हैं एक से ग्यारह में। जैनियों की कुल जनसंख्या जीरो पॉइंट पैंतालीस करोड़ यानी जीरो पॉइंट चार फीसदी है, वृद्धि दर पाँच पॉइंट चार परसेंटेज रही है। सर्वाधिक हिंदू जनसंख्या वाला राज्य कौन सा? तो हिमाचल प्रदेश में परसेंटेज के अकॉर्डिंग हाईएस्ट हिंदू रहते हैं, पंचानवे पॉइंट एक फीसदी पूरे हिंदू है, सौ में से पंचानवे हिमाचल प्रदेश में हिंदू है, ठीक है। नेक्स्ट वाला अपन देखते हैं, किस बजट में वित्त मंत्री ने उदारीकृत विनिमय दर प्रबंधन प्रणाली की घोषणा की? इससे पहले दोहरी जो प्रबंधन प्रणाली था सेकंड सेट में, तो यहाँ पर है एल ई आर एम एस यानी जो उदारीकृत विनिमय दर प्रबंधन प्रणाली, यहीं से दोहरी जो एक्सचेंज रेट की शुरुआत हुई है। बजट उन्नीस सौ बानवे तिरानवे में इसकी घोषणा हुई है और ये सी रंगराजन समिति की सिफारिश के बाद हुई है, ठीक है। नेक्स्ट अपना सवाल है, क्रिप्स मिशन भारत कब आया? तो तीन प्रमुख क्रिप्स मिशन है, साइमन कमीशन है और आपका कैबिनेट मिशन है। ये भारत कब आए, यहाँ से सवाल आते हैं। तीनों का ही बता देता हूँ। क्रिप्स मिशन भारत आया था मार्च 1942 में। सर स्टेफोर्ड क्रिप्स जो कि लेबर पार्टी से बिलोंग करते थे उनकी अध्यक्षता में भारत आया। पूछ ले क्रिप्स मिशन के समय ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर कौन थे, तो चर्चिल थे 1940 से 45।
द्वितीय विश्व युद्ध में अपने प्रयासों के लिए पूर्ण भारतीय सहयोग और समर्थन को सुरक्षित करने के लिए ब्रिटिश सरकार द्वारा मार्च 1942 के अंत में ये एक असफल प्रयास था। ब्रिटिश चाहते थे कि सेकेंड वर्ल्ड वार में भारतीयों का सहयोग लिया जाए, तो इस हेतु वहाँ भारत में भेजा गया 1942 में क्रिप्स मिशन, ठीक है। और कांग्रेस ने क्रिप्स मिशन द्वारा भारत को पूर्ण स्वतंत्रता के स्थान पर डोमिनियन स्टेट का दर्जा दिए जाने, देशी रियासतों के प्रतिनिधियों के लिए निर्वाचन की जगह मनोनयन की व्यवस्था, प्रांतों को भारतीय संघ से पृथक होने व पृथक संविधान बनाने की व्यवस्था के विरोध में मिशन के प्रस्तावों को अस्वीकार किया। अब यहाँ पर कैबिनेट मिशन आपको पूछ रहे तो वो भारत आया 1946 में, क्रिप्स मिशन 1942 में, कैबिनेट मिशन 1946 में। दिल्ली में पहुंचा 24 मार्च 1946 को कैबिनेट मिशन, और इस मिशन का लक्ष्य भारतीय नेतृत्व को सत्ता सौंपना, भारत को सत्ता सौंपने की योजना पर विचार विमर्श करना था। इस मिशन का गठन ब्रिटेन के उस समय प्रधानमंत्री क्लीमेंट एटली की पहल पर हुआ। इंपॉर्टेंट फैक्ट है, प्राइम मिनिस्टर कौन थे यूके के उन्नीस सौ सैंतालीस में जब भारत आज़ाद हुए तो वो एटली ही थे। कैबिनेट मिशन में तीन सदस्य, सदस्य तीन कौन? स्टेफोर्ड क्रिप्स और Pethick Lawrence, A V Alexander. Simon commission, यहाँ पर बात करूँ कैबिनेट मिशन की तो 1946 में भारतीय सदस्य नहीं था। साइमन कमीशन में ये 1928 को मुंबई में पहुंचा था। साइमन कमीशन 1928 3 फरवरी को आया था। साइमन आयोग सात ब्रिटिश सांसदों का समूह था जिसका गठन 8 नवंबर 1927 को संविधान सुधार, भारत के संविधान सुधारों में अध्ययन के लिए किया गया था। नेक्स्ट अपना सवाल है खानदेश। खानदेश को अपने साम्राज्य में किसने और कब मिलाया? खानदेश है ये 1601 में मुगल सम्राट अकबर द्वारा मिलाया गया था। पूछा गया था खानदेश को अपने साम्राज्य में कब मिलाया गया, तो आप कहेंगे 1601 में मिलाया, अकबर ने मिलाया। खानदेश महाराष्ट्र के दक्षिण पठार के उत्तरी पश्चिमी कोने पर स्थित एक प्रसिद्ध ऐतिहासिक क्षेत्र है जहां पर उन्नीस बारह सौ पंचानवे में अलाउद्दीन खिलजी ने शासन किया था, ठीक है। नेक्स्ट अपना है महिला राष्ट्रीय खेल महोत्सव की स्थापना किस वर्ष की गई थी? महिला राष्ट्रीय खेल महोत्सव 1975 में। राष्ट्रीय महिला खेलकूद योजना ये 1975 में शुरू की गई। 1975 का वर्ष इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि संयुक्त राष्ट्र के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय महिला वर्ष है वो 1975 को ही घोषित किया गया था और 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसी से जब ये अंतर्राष्ट्रीय महिला वर्ष घोषित किया गया 1975 से, तो 1975 से 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस अपन मनाते हैं। और जो ये राष्ट्रीय खेलकूद योजना है ना, इसके अंतर्गत तीन लेवल के खेलकूद प्रतियोगिता का आयोजन किया जा रहा है, ब्लॉक, जिला और राज्य स्तरीय, ठीक है। नेक्स्ट अपना सवाल है लोकसभा में अनुसूचित जनजाति यानी एसटी के लिए कितनी सीट है? अब लोकसभा में एससी एसटी के लिए जब 2002 का परिसीमन आयोग आया है उसके बाद लोकसभा में अनुसूचित जनजाति यानी शेड्यूल्ड ट्राइब के लिए सैंतालीस सीट रिजर्व है, ठीक है। एसटी के लिए सैंतालीस है और एससी के लिए शेड्यूल्ड कास्ट के लिए अनुसूचित जाति के लिए है वो है चौरासी, ठीक है, ये याद रखना है। एसटी के लिए सैंतालीस है लोकसभा में, यानी एमपी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जो लोकसभा में एसटी सैंतालीस और एससी है वो 84 है। 2002 से पहले एससी कितने थे? तो 2002 से पहले एससी थे दोस्तों 79, अभी 84। और एसटी कितने थे 2002 से पहले? तो वो थे 41, अभी है 47, ठीक है। नेक्स्ट अपना है नाजे वाजा टर्म किस खेल से संबंधित है? तो नाजे वाजा ये टर्म जुडो का है। जुडो के अन्य टर्म देखेंगे, शिवनाजे, ताई ओशी, ठीक है, कट्टा गुरमा, शुकई नाजे, उकी और ओसी, ये सभी टर्म हैं जुडो से संबंधित। तो खेलों की टर्म से सवाल आ रहे हैं बार बार। इससे पहले वॉलीबॉल का पूछा सेकंड सेट पे। तो खेल और संबंधित टर्म आपको मैं खेलों का एक pdf फाइल है वो अलग से वैसे डाला हुआ Top Trending GK pdf में, उसको भी पिन कर दूंगा ताकि वहां से आपका सवाल बनेगा ही बनेगा। हरिप्रसाद चौरसिया किस वाद्य यंत्र के वादक है? हरिप्रसाद चौरसिया ये दोस्तों बांसुरी वादक है और उन्नीस सौ बानवे में इन्हें पद्म भूषण मिला और दो हज़ार में पद्म विभूषण मिला। तो पंडित हरिप्रसाद चौरसिया बांसुरी प्लेयर हैं। नेक्स्ट अपना किस नदी के तट पर विश्व प्रसिद्ध सूर्य मंदिर की आधारशिला बारह सौ छियालीस ईस्वी में रखी गई? तो सन टेम्पल सूर्य मंदिर जो ओडिशा में है, पूरी ओडिशा में, वो चंद्रभागा नदी के तट पर उसकी आधारशिला रखी गई है। किस नदी के तट पर? चंद्रभागा नदी। आपको पूछ लें सन टेम्पल पूरी उड़ीसा में स्थित है, इसका निर्माण किस वंश के राजा ने कराया? तो गंगा राजवंश के राजा ने बारह सौ पचास ईसा पूर्व में, जो राजा का नाम है नरसिंह देव प्रथम ने इसका निर्माण कराया। मंदिरों से और जो सवाल पूछे जाते हैं ना, एसएससी पूछती है, उसमें एक तो ये चोल टेम्पल का बार बार रिपीट होता है। तो तीन प्रमुख चोल मंदिर हैं जो कि यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है, ग्रेट लिविंग चोला टेम्पल्स के नाम से उन्नीस सौ सत्तासी में ये तीन चोल मंदिर में तंजावुर में है बृहदेश्वर मंदिर, ठीक है। अब पूछ लें बृहदेश्वर मंदिर जो तंजावुर में है इसका निर्माण किसने कराया? तो राज राजा चोल प्रथम ने कराया था। अब जो सेकंड है गंगाई कोंडा का चोलापुरम मंदिर, जिसका निर्माण राजेंद्र चोल फर्स्ट ने एक हज़ार पैंतीस ईस्वी में कराया। एक है दरासुरम में एरावतेश्वर मंदिर, जिसका निर्माण राज राजा चोल सेकंड ने कराया बारहवीं शताब्दी में। तो ये तीन चोल टेम्पल है, ग्रेट लिविंग चो, जो चोल टेम्पल उन्नीस सौ सत्तासी में वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। अब कांची कैलाशंतर मंदिर है, ये अलग है जहाँ से सवाल आता है, एक पल्लव वंश का है और राजसीमा नरसिंहवर्मन द्वितीय के शासनकाल में बनाया गया है कांची कैलाशंतर मंदिर। कोणार्क का सूर्य मंदिर हो गया। उड़ीसा का लिंगराज मंदिर पूछा जाता है तो कलिंगा वास्तुकला में ये ययाति केसरी ने ग्यारहवीं शताब्दी में बनाया था, ठीक है। और ये है कहाँ पर? उड़ीसा का भुवनेश्वर में है, भगवान शिव को समर्पित है। नेक्स्ट सवाल है, इस टाइप से सवाल आते ही आते हैं। मृणालिनी साराभाई का संबंध किस क्लासिकल डांस से है? तो क्लासिकल डांस का अलग से वीडियो डाला हुआ है, pdf भी टेलीग्राम पर चैनल पर अवेलेबल है। क्लासिकल डांसर का वाद्य यंत्र वादक का है, ये डिटेल में वीडियो डाला हुआ है, जिनका अवार्ड मिला है, मतलब उससे ही सवाल बाहर नहीं आएगा। मृणालिनी साराभाई का संबंध है ये दोस्तों भरतनाट्यम से। किस नृत्य से है? भरतनाट्यम से है। शास्त्र, शास्त्रीय नृत्य के प्रमुख नर्तक की बात करें तो भरतनाट्यम तमिलनाडु, ठीक है, इसके प्रमुख डांसर हैं जिसमें मृणालिनी साराभाई भी एक हैं। इसके अलावा रुक्मिणी देवी अरुंदले, ई कृष्णा अय्यर, यामिनी कृष्णमूर्ति, लक्ष्मी विश्वनाथन, पद्म सुब्रमण्यम।
मल्लिका साराभाई ये प्रमुख भरतनाट्यम के डांसर हैं। कुचिपुड़ी की बात करें तो बाला सरस्वती, रागिनी देवी, राधा रेड्डी, राजा रेड्डी, यामिनी कृष्णमूर्ति, इंद्राणी रहमान कुचिपुड़ी जो आंध्र प्रदेश का है। कथकली केरला का है वी एन मेनन, गुरु कुंचु कुरूप, गोपीनाथ, कोटकल शिवरामन, रीता गांगुली। ओडिसी की इंद्राणी रहमान, चार्ल्स फेब्री, गुरु पंकज चरणदास, केलुचरण महापात्रा ओडिसी का बाहर रिपीट होता है, सोनल मानसिंह ओडिसी। मणिपुरी में राजा भागचंद्र, रविंद्रनाथ टैगोर, नयना, सुवर्णा, रंजना और दर्शन गुरु बिपिन सिंघा का पूछा जाता है मणिपुरी से। कथक में लीला शौकी, बिरजू महाराज, लच्छू महाराज, सितारा देवी, दमयंती जोशी कथक जो उत्तर प्रदेश का है। सत्रिया में शंकर देव, गुरु जतिन गोस्वामी, सरोड़ी शेखिया का पूछा जाता है। मोहिनीअट्टम केरल का है वी एन मेनन, कल्याणी अम्मा, सुनंदा नायर, कलामंडलम श्रवणवती, माधुरी अम्मा, जयप्रभा मेनन, ये सभी मोहिनीअट्टम केरला से। ओजोन परत पर कूट आधारित सवाल था जिसमें एक कूट का विकल्प ये था कि ओजोन परत, कूट का मतलब है उसमें दे रखे थे चार स्टेटमेंट थे, पूछा था निम्नलिखित में सही कौन से, तो एक में था केवल एक सही है, एक में था केवल एक दो सही है, एक में था एक दो तीन सही है, या फिर दो तीन सही है, इस टाइप से सवाल था। ओजोन परत पर था ये एक समताप मंडल में सभी को पता है, यानी किस हाइट पर रहेगी, पंद्रह से पैंतीस किलोमीटर तक फैली हुई है जो समताप मंडल है। इसकी मोटाई कितनी है, तो तीन मिलीमीटर इसकी मोटाई है। इसका काम क्या है, तो सूर्य की पराबैंगनी किरणों को रोकती है। पूछ लो ओजोन परत की खोज किसने की, उन्नीस सौ तेरह में फ्रांस के भौतिकविद फैब्री चार्ल्स और हेनरी बुसोन ने की है। ओजोन छिद्र के लिए कौन सा प्रदूषक जिम्मेदार है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन है। ओजोन की मात्रा मापने की इकाई का नाम क्या है, डोबसन है। ओजोन ओ थ्री की डिनोट करते हैं जिसमें ऑक्सीजन का एक परमाणु तीन परमाणु मिलकर ओजोन। होजागिरी नृत्य किस राज्य से संबंधित है? होजागिरी नृत्य है त्रिपुरा में। त्रिपुरा में यहाँ पर एक जनजाति है रियांग, रियांग जनजाति मनाती है होजागिरी फेस्टिवल त्रिपुरा में। माघी मेला उत्सव कहाँ आयोजित किया जाता है? माघी मेला दोस्तों पंजाब के मुक्तसर में प्रत्येक वर्ष जनवरी में होता है। माघी मेला उत्सव कहाँ होता है? मुक्तसर पंजाब में जनवरी में। माघी पंजाब, हरियाणा, जम्मू संभाग और हिमाचल प्रदेश में मनाए जाने वाले एक हिंदू त्यौहार है जो मकर संक्रांति के अवसर पर जनवरी में मनाते हैं। स्पीति घाटी किस राज्य में है? स्पीति घाटी की बात करें तो ये दोस्तों हिमाचल प्रदेश में स्पीति घाटी हिमाचल की ऊंचाइयों में भारत के हिमाचल प्रदेश राज्य के पूर्वोत्तरी भाग में स्थित है। अब आप सवाल कमेंट करके बताना स्पीति घाटी का ये दो अलग अलग सवाल थे या फिर एक थे। एक तो ये स्पीति घाटी किस राज्य में, एक सवाल लास्ट में मैं आपको बताऊंगा, अभी बता ही देता हूँ। हिमाचल प्रदेश का कौन सा जिला शीत मरुस्थल के नाम से जाना जाता है? क्या ये सेम था लाहौल स्पीति से या फिर अलग सवाल था? तो हिमाचल प्रदेश का कौन सा जिला है? लाहौल स्पीति है, जिन्हें शीत मरुस्थल के नाम से जानते हैं। बाकी भारत का एकमात्र शीत मरुस्थल वो लद्दाख है। अब अगला सवाल है जो वेरी इंपॉर्टेंट है, उसका pdf अलग से टेलीग्राम पर डाला हुआ है। इसमें वाद्य यंत्र का भी अवार्ड दिया जाता है और भी कुछ इंपॉर्टेंट अवार्ड है, वो पूरा वीडियो डिटेल में आप देख सकते हो। संगीत नाटक अकादमी award top trending GK search करना, यहाँ से सवाल मैंने पहले ही बता दिया था कि बनेगा और सवाल आ गया। मोहिनीअट्टम नृत्य में संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार 2021 किसे दिया गया है? मोहिनीअट्टम में दिया गया नीना प्रसाद को। आपको बता दूं भरतनाट्यम में दिया गया है। अब ये अवार्ड 2023 में दिए गए हैं, 19, 20 और 21 इन तीनों ही सालों के अवार्ड अभी मिले हैं, 22 या फिर 23 में दिए गए, तीन सालों के अवार्ड बाद में दिए गए। अब इसमें मोहिनीअट्टम नृत्य में 2021 का नीना प्रसाद को दिया गया, भरतनाट्यम में 2020 का मीनाक्षी चितरंजन और 2021 में जयलक्ष्मी ईश्वर। तो भरतनाट्यम में भरत भारत की जय जयलक्ष्मी ईश्वर। छऊ का 2020 में त्रिलोचन मोहनता और 21 में भुवन कुमार, छऊ भुवन कुमार दिया गया। छऊ का याद रखना है, छऊ भऊ, छऊ भऊ, ठीक है, छऊ भुवन कुमार 2021 में। रचनात्मक कोरियोग्राफी का 2020 में भूषण लाखंद्री को दिया गया, रचनात्मक क्रिएटिव कोरियोग्राफी का दिया गया भूषण लाखंद्री 2020 और 2019 में ममता शंकर। ये तीनों सालों का एक साथ दिया गया, इसलिए यहाँ पर ऐड किया है। कथक का 2021 में शमा, कथक की शमा बांध लिया आपने, 21 में शमा, 20 में कुमकुम धार, कथक कुमकुम धार 20, 21 में शमा बाटे। कथकली का आप देखेंगे, कथकली का 21 में इंचाक टू रामचंद्र पिलाई, कथकली है तो राम जी है, कथकली रामचंद्र पिलाई। 19 में दिया गया है नंद कुमारन नायर। कुचिपुड़ी का 2021 में शैलजा, कुचिपुड़ी कच्चीपुड़ी है तो इसको आपको शैलजा एन शैलजा, कुचिपुड़ी एन शैलजा, ठीक है, 2021 में। मणिपुरी का 2021 में थोगचौम इबे मुबी देवी, मणिपुरी इबे मुबी देवी, कोई दिक्कत नहीं। 20 में दिया गया बंदोपाध्याय मणिपुरी। मोहिनीअट्टम आपको पूछा 21 में मोहन नीना, मोहन नैन। ओडिसी का 2020 में रविंद्र अतिबुद्धि, ठीक है। सत्रिया का 2019 में रंजू मोनी शेकिया, सत्रिया शेकिया। कुट्टियाट्टम 2021 कला मंडलम गिरिजा, कुट्टियाट्टम गिरिजा, ठीक है, कुट्टियाट्टम केरल राज्य की एक कला है। नेक्स्ट अपना देखते हैं सवाल, द्रोणाचार्य पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? द्रोणाचार्य अवार्ड दिया जाता है कोचों को दिया जाता है। 2022 में इन सभी को द्रोणाचार्य मिला है। राज सिंह जो कि रेसलिंग के कोच है, जीवन जोश सिंह तेजा तीरंदाजी की कोच है, सुमा सिद्धार्थ थिरूर पैराशूटिंग की कोच है, मोहम्मद अली कमर मुक्केबाजी की कोच है, सुजीत मान कुश्ती के, दिनेश जवाहर लाड क्रिकेट के, बिमल प्रफुल्ल घोष फुटबॉल के कोच है। नेक्स्ट सवाल है, तत्वों के सही प्रतीक चिन्ह कौन से हैं? तो उसमें मैग्नीशियम का एमजी हो जाएगा, बोरॉन का बी है, बेरिलियम का बी ई है, तो और भी विकल्प आधारित सवाल था। भारत में मानसून की अवधि क्या है? तो मानसून भारत में आता है जून के प्रारंभ में, जो रबी की सॉरी खरीफ की फसल के दौरान मानसून को माना जाता है। जून के आरंभ से लेकर मध्य सितंबर तक लगभग 100 से 120 दिन तक चलता है मानसून। अगला सवाल है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी शब्द को किस संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया? तो प्रस्तावना में समाजवादी शब्द ऐड किया गया है बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के जरिए। अब एक बार ही केवल प्रस्तावना में अमेंडमेंट हुआ है जिसमें तीन शब्द ऐड हुए हैं, समाजवादी, पद निरपेक्ष और अखंडता। प्रारंभिक तमिल साहित्य के अनुसार उज्जावर का क्या मतलब? ये अच्छा सवाल पूछा है। उज्जावर, अब प्रारंभिक तमिल साहित्य संगम ग्रंथ के अनुसार उज्जावर का अर्थ होता है साधारण हल चलाने वाला, जो हल को जोतता है, हल को खेत में चलाता है बैलगाड़ी से, घोड़ों से भूमि की जुताई के लिए, वो हल चलाने वाला किसान को उज्जावर बोलते हैं संगम ग्रंथ तमिल साहित्य में।
और तमिल साहित्य में दोस्तों वेलार का सवाल काफी बार पूछा गया है P R T D triple S B में। गाँवों में रहने वाले बड़े जमींदारों को वेलार कहा जाता है। गांव में जो बड़े जमींदार रहते हैं वो वेलार हैं, बड़े जमींदार हैं तो वेलार हैं। दासों सहित भूमिहीन मजदूरों को, तो दास सहित भूमिहीन मजदूर हैं उनको कैदिशियार और आदिमय के नाम से जाना जाता है तमिल साहित्य में। तो ये प्रमुख टर्म है। नेक्स्ट अपना संविधान का अंतिम व्याख्याकार कौन है? संविधान का अंतिम व्याख्याकार न्यायपालिका में अपना सुप्रीम कोर्ट है। अगर नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं, बुद्ध चरित की रचना करने वाले कवि अश्वघोष किस शासक के दरबार में रहते थे? बुद्ध चरित की रचना करने वाले कवि अश्वघोष कनिष्क के दरबार में रहते थे। किन के दरबार में? कनिष्क। अश्वघोष कनिष्क के दरबार में। अश्वघोष का जन्म उत्तर भारत की साकेता में हुआ है और वो शास्त्रीय संस्कृत में लिखते थे और बुद्ध चरित की रचना इन्होंने ही की है। उन्हें सूत्र अलंकार का लेखक भी माना जाता है कनिष्क को, ठीक है। नेक्स्ट वाला सबसे अधिक साक्षरता दर वाला राज्य, हाईएस्ट लिटरेसी रेट है दोस्तों केरल की। तो और भारत की कितनी है? चौहत्तर फीसदी और केरल की है नाइन्टी फोर, लगभग नाइन्टी थ्री पॉइंट इक्यानवे परसेंटेज। सबसे कम बिहार की है तिरसठ पॉइंट बयासी परसेंटेज। अब यहाँ पर ये सभी आपको टेबल रट लेनी है, टॉप फाइव नीचे से और ऊपर से, ठीक है। टॉप फाइव ऊपर से देखेंगे तो केरल, लक्षद्वीप ऑलरेडी आ चुका फर्स्ट स्टेट में, लक्षद्वीप का इक्यानवे पॉइंट अट्ठाईस, केरल का तिरानवे पॉइंट इक्यानवे। सेकंड हाईएस्ट स्टेट है वो मिजोरम है, थर्ड है जो त्रिपुरा है, ठीक है। K M T G, K M T, K T M नहीं, K M T, K M T यानी केरला, मिजोरम, त्रिपुरा, गोवा, ठीक है। केरला, मिजोरम, त्रिपुरा, गोवा, ये टॉप फोर स्टेट। नीचे से आप देखेंगे बिहार, अरुणाचल प्रदेश, राजस्थान, झारखंड, ठीक है। नेक्स्ट अपना देश है, भारतीय संविधान ने किस देश के संविधान को, संविधान से संविधान में संशोधन की प्रक्रिया, जो दस देशों से संविधान के संशोधन में जो स्रोत लिए गए हैं फर्स्ट शिफ्ट में मैंने डिटेल में बताया, वो रट लेना, जिसमें संविधान संशोधन की प्रक्रिया दक्षिण अफ्रीका से ली गई है। सूर्य के प्रकाश में कौन सा विटामिन होता है? सभी को पता है विटामिन डी होता है सूर्य के प्रकाश में। और विटामिन डी का एक अभी हाल ही की एसएससी एग्जाम में पूछा गया है कौन से विटामिन को हार्मोन बनता है, कौन से विटामिन से, तो विटामिन डी से कैल्सीट्रियोल हार्मोन बनता है, ठीक है। विटामिन बी और विटामिन सी आपको पता है जल में घुलनशील है और वसा में है विटामिन ए, डी, ई के। विटामिन बी सी जल में घुलनशील है इसलिए ये शरीर में अपना स्टोर नहीं रहते हैं, ठीक है। गाजर में विटामिन ए पाया जाता है, यीस्ट में विटामिन बी ट्वेल्व पाया जाता है। ए की कमी से रतौंधी रोग है, बी वन की कमी से बेरी बेरी है, बी सिक्स और बी ट्वेल्व की कमी से एनीमिया रोग हो जाता है। सी की कमी से मसूड़े फूल जाते हैं जिसे स्कर्वी रोग बोलते हैं। डी से रिकेट्स या सूखा रोग हो जाता है। ई से जनन शक्ति कमजोर हो जाती है। विटामिन के से हीमोफीलिया, एंठन, रुधिर का स्राव, ये सवाल पूछे जाते हैं। और बाकी विटामिन के केमिकल नाम आपको याद रखना है, vitamin A retinol, B one thiamine, B two riboflavin, B three niacin है, बी फाइव पेंटाथेनिक एसिड है, B six pyridoxine, B seven biotin है, बी नाइन फोलिक है, बी ट्वेल्व है cobalamin, vitamin C ascorbic acid, vitamin D calciferol, vitamin E है टोकोफेरॉल, विटामिन के है फाइटोंडियन।
नेक्स्ट अपना सवाल है, भारत का महान्यायवादी संबंधित है। भारत का महान्यायवादी, महान्यायवादी भारत सरकार का मुख्य कानूनी सलाहकार तथा भारतीय उच्चतम न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट में सरकार का प्रमुख वकील होता है। महान्यायवादी जिसे आप अटॉर्नी जनरल बोलते हो, ये भारत का मुख्य कानूनी सलाहकार है, यानी सरकार की तरफ से पैरवी करता है ना सुप्रीम कोर्ट वगैरह में, वो अटॉर्नी जनरल ही करते हैं। अटॉर्नी जनरल या फिर महान्यायवादी आर्टिकल क्षेत्र के तहत राष्ट्रपति के द्वारा इनकी नियुक्ति होती है। और इनकी योग्यता क्या है, जो सुप्रीम कोर्ट का जज बन सकता है वो महान्यायवादी बनने के योग्य है। और कार्य क्या है, सरकार को सलाह देना है, राष्ट्रपति द्वारा उसे भेजे या आवंटित किए जाते हैं। महान्यायवादी की कोई फिक्स्ड टेन्योर नहीं है, राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत रहते हैं। हिमाचल प्रदेश का ये मैंने आपको बता दिया है कि सवाल एग्जैक्टली उसमें पूछा गया था लाहौल स्पीति वाले में कि स्पीति घाटी कहाँ पर है, या फिर ये अलग से सवाल था, ठीक है। नेक्स्ट अपना विस्फोट खानों से भूकंप है, तो भूकंप और विस्फोट से एक सवाल है। एक मैंने कहा सवाल रिपीट हुआ है जो आर्टिकल 226 वाला है, रिट वाला हाई कोर्ट में, तो इस प्रकार ये टोटल 43 के आसपास सवाल कंप्लीट हो जाते हैं। विस्फोट का एग्जैक्ट सवाल नहीं मेरा, आप कमेंट सेक्शन में बताना किस टाइप से था। तो यहाँ से लगभग Third Shift के जो रियल ऑथेंटिक सवाल आपको बता दिया, एक्स्ट्रा फैक्ट सहित इंपॉर्टेंट है, रिपीट होने के चांसेस वाले कौन से आपको पढ़ने हैं, एक तरीके से काफ़ी अच्छा खासा आइडिया लगा है। और आपके लिए जो भी यूजफुल कंटेंट है वो टेलीग्राम पर मिल जाएगा, सर्च कर लेना टेलीग्राम पर at the rate trend G K. New candidate channel को सब्सक्राइब कर देना है। बाकी मॉक टेस्ट के लिए आप टेक्स्ट बुक वगैरह से ऑफर चल रहा है, टी टी जी के कूपन कोड यूज़ करते हुए ज्वाइन कर सकते हो। मिलते हैं नए वीडियो में, बाय बाय।